नमस्कार सत्स्रियकाल दिशा निर्देशक होता है गाइड करने वाला होता है गुरू एक गाइड होता है तो जो माता है और पिता है वो तो आपको सिर्फ जन्म देते हैं लेकिन जो सांसारिक ज्यान अच्छा एक बात सूचिए आप लोग एक बार हमसे जुड़िये और कमेंट कीजे एक बात सूचिए अगर आप इतने बड़े हुए हैं और छोटा बड़ा छोटी बड़ी ABCD, AIE, काका की की जो भी आपने सीखा तक जो भी आपने सीखा क्या सब कुछ आपको आपने के माबाप ने सीखा दिया? नहीं हर एक अक्षर के पीछे हर एक बिंदू के पीछे हर एक वर्ड के पीछे आपके गुरू का बहुत बड़ा हाथ है मैं मानता हूँ के आपने पृथम पाट साला में पढ़ा परंतुन सबसे बहतर सबसे अच्छी पाट साला गुरू के ही पास होती है सारा योगदान आज आप जो पढ़ लेते हैं ABCD पढ़ लेते हैं आज अंग्रेजी के पैसेस पढ़ लेते हैं का अनवात कर लेते हैं आज आप हिंदी पढ़ लेते हैं संस्कित पढ़ लेते हैं काब भी पढ़ लेते हैं रस कानभो कर लेते हैं सब किसकी देन है सब एक गुरू की देन है इसलिए गुरू का आप मान कभी भी अपने जीवन में मत करना और जैसा कि है वीरह वीरेण पूज्यते एक वीर के द्वारा ही एक वीर पूजा जाता है तो एक सम्मानित व्यक्ति के द्वारा ही एक सम्मानित व्यक्ति को सम्मान दिया जाता है तो अगर आप एक सजन वेक्ती हैं तभी आप एक गुरू की सजनता को समझ पाएंगे आप अच्छे हैं तभी आप दूसरों में अच्छाईयां देख पाएंगे इसी संदर्म में चलिए प्रस्तुत संस्कृत गध्यांश हमारी पाठ पुस्तक अनिवारे संस्कृत के पाठ वीरह वीरेंड पूझेते से उध्रित है तो चलिए प्रारम करते हैं वीरह का मतलब वीर, वीरेंड माने वीरों के द्वारा पूझेते माने पूझेते के ब्वीर के द्वारा पूझा जाता है एक एक वर्ड का मैनिंग समझना अच्छे से इस्थान अब यह एक एक आँग्की है संस्कृत में अब इसको उसी प्रकार धाला गया है जैसे एक एकांकी होती है एकांकी ही है ये ठीक है ये संस्कृत की एकांकी है इस्थान के आप उसका द्रिश्य बताया जाता है कि जैसे एकांकी प्रारंब होती है कि नाटक प्रारंब होता है उसका द्रिश्य बताया जाता है कि महराज हर्षबर्धन बैठे हैं महराज दुर सैने शिविर, अलक्छेंद्र से सिकंदर का, तो को अलक्छेंद्र से, रामा से, बालका से, सिकंदर से, अलक्छेंद्र से, तो बात एक ही है, इसके बात जिसे सिया जहां पर लगा होता है, तो उसको हम पढ़ते हैं काकी के, ठीक है, तो अलक्छेंद्र का सैने शिविर, सैने तो अलक्षेंद्र और आमभीक हम यहां परनुवात का एक नियम बता देते हैं जहां पर्थम पुरुस के दो करता चा से जुड़े होते हैं वहां क्रिया दुवचन में होती है ठीक है वहां धातू दुवचन में होती है क्रिया तो अलक्षेंद्र रहा आमभीका चा चा का मत अलक्छेंद्र और आम्भीक आसीनों माने बैठे हैं, वर्तते माने हैं, आसीनों वर्तते दोनों बैठे हुए हैं, ठीक है, वंदिनम पुरुराजम अग्रे कृत्वा एकतहा प्रभिशति यवन सेनापती, वंदिनम माने बंदी को, जिसे रामम माने राम को, वैसे वंदिनम माने वंदी को, पुरु राजम माने पुरु राजा के, पुरु राज के, पुरु राज, राजा पुरु है, ठीक है, पोरस जिन का नाम है, अग्रे माने आगे, कृत्वा माने करके, कृत्वा में देख लिए, कृत्वा में कृत्वा प्रत्य है, तो कृत्वा करके, एकता मा आने एक और से प्रविशत्माने प्रवेश करता है येवन सेना पती एक और येवन सेना पती प्रवेश करता दो इतनी बात क्लियर हुई मतलब अलखशेंडर येनि सिकंदर का सब अगर धियु है कि आप लोगों की कमेंट बड़े धीमे से आ रहे हैं आप कितने बहुत अच्छा तो ये समझ में आगया होगा कि सिकंदर का सैन शिविर सिकंदर और आमभीक बैठे हैं बंदी पुरू राज को आगे करके एक और से यवन सेनापती प्रवेश करता है तो बंदी के हाँ पर कौन है पुरू राजा राजा पुरू जो है वो बंदी है तो सेनापती क्या कहता है थोड़ा सा बड़ा कर लेता है समराट समराट की जय हो सेनापती क्या कहता है विजयताम विजयताम मने विजय हो जय हो समराट मने समराट समराट की जय हो पुरू राज अभी पुरू राज कहता है क्या कहता है एश भारत वीरो अपी यवन राजम अभिवाद आईते एश माने यहा भारत वीरो माने भारत का वीर भी यवन राजम माने यवन राज को अभिवाद आते माने अभिवादन करता है नमस्कार करता है प्रणाम करता है अभिवादन का मतलब नमस्कार करना प्रणा करना नमस्ते करना गुड्मॉंइंंग गुड्यूंण गूडे अप्टूनून ये सब अभिवादन में आते हैं तो पुर्राज क्या कहता है कुरॉफ भी कहता है जब सेनापती कहता अब आक्षेप में आ कर कहता है वो अहो अरे अहो अरे बंधन गता बंधन गता हां मतलब बंधन में जो चला गया अर्था जो बंधा हुआ है आप इमाने भी बंधा होने पर भी आध्मानम अपने आपको वीरिति मन्य से पुरुराज तुम तो बंधे होने पर भी अपने आपको मन्ने से माने मानते हो पुरुराज मैने पुरुराज, वीर माने वीर अहो बंधन गता आप ये आत्मानम वीर इति मन्ने से पुरुराज, अरे बंधे हुए होने पर भी आत्मानम मने अपने आपको वीर इतिवीस बीर इस प्रकार मन से मने मानते हो पुरुराज अपने आपको वीर मानते हो तो पुरुराज कहते हैं यवन राज सिंगस्तु सिंगेव वनेवा भवतु पंजरेवा हरे यम राज यवन्राज सिंघस्टू मने सिंघ तो सिंघस्टू में लिखा सिंघा तू सिंघा तू देखो ऐसे सिंघा तू सिंघस्टू यह विसर्ग वाला तवर्ग आता है विसर्ग के बाद तू सिंघस्टू हो गया ठीक है विसर्ग का साह हो जाता है तु सिंग हस तु सिंग हेव सिंग तो सिंग ही होता है वने वा भवत पंजरे वा वा मने अथवा वने मने जंगल में वने जंगल में ग्रामे गाउ में रामे राम में बालके बालक में पुरुषे पुरुष में सूरे शूरे में तो वने मतलब एक ही मात्रा लगने से आपको में पढ़ना है उसके पस्चार पंजरे भी पंजरे में पिंजरे में तो सिंगस तो सिंग है सिंग तो सिंग ही होता है वने वा जंगल में हो अथवा भव तुमाने हो पंजरे वा अथवा पिंजरे में सिंग तो सिंग होता है शेर तो शेर होता है वो जंगल में हो चाहे पिंजरे में हो भई शेर तो शेर होता है ठीक है उसको पिंजरे में बांदूगे तो का तोता हो जाए गा नहीं भईया शेर तो शेर ही होता है तो पुर्राज ने यही का यम राज सिंगस तू सिंगेव वनेवा भाव तू पंजरेवा जंगल में हो अथवा पिंजरे में शेर तो शेर होता है तो अलक्षेंद्र कहता है किन्तु पंजरस्था सिंगा ना किमपी पराक्रमते कोई भी किमप माने कुछ भी पराक्रमते पराक्रम नहीं दिखा सकता कोई भी पराक्रम नहीं कर सकता पुरुराजा पुरुराज कहते हैं पराक्रमते पराक्रम दिखा सकता है यदि अवसरम लबते यदि अवसर लबते माने प्राप्त करता है यदि अवसर प्राप्त करता है तो पराक्रम दिखाता है अपिचा यवन राजा और भी यवन राज आपी चा का मतलब और आपी माने भी यह वन्राज माने यह वन्राज और भी यह वन्राज बंधनम् मरणम् वापि जयो वापि पराज यहाँ उभयात्र समों वीराह वीरभाओ ही वीरता बंधनम् मरणम् वापि जयो वापि पराज यह वीरभाओ ही वीरता बंधनम् मरणम् वापि जयो वापि पराज यहाँ और भी अमन्राज सुनिए चाहे बंधन में हो चाहे मरण में हो वा अत्माने अत्वा अत्माने भी चाहे मरण भी चाहे जंगल बंधन भी चाहे मरण में हो चाहे बंधन में हो जय हो अत्वा पराजय विजय हो वा अत्माने अत्वा पराजय भी हो उभयत्र माने दोनों जगे समों समान रूप से वीर समों माने समान रहते हैं वीर भाव ही वीरता क्योंकि वीरता का भाव ही वीरता है वीर का भाव ही वीरता है वीर चाहे बंधन में हो चाहे मरण में हो वीर चाहे पराजित हो अत्वा विजित हो वीर चाहे विजई बना हो चाहे पराजे हो वीर की चाहे विजे हो चाहे पराजे हो उभयत्र समों दोनों इस्थितियों में समान वीर समान रहता है क्योंकि वीर ही वीरता समझ में आ गया होगा आपको कि अगला देखिए ऐज आन। इस वाचाल को मार देना चाहिए हन टब्या में तो क्या होगा ? धातु में तब्वित प्रत्य लगने से हंतव्या बना है और हंतव्या इसलिए बना है क्योंकि चाहिए का अर्थ आया है तब्वित मतलब तब्वित और अनियर प्रत्य ऐसे हैं जो चाहिए के अर्थ में लगते हैं तो अम्भिराज कहता है समराट वाचाल माने इस बहुत ब इस बहुत बोलने वाले को इस वाचाल को मार देना चाहिए सेनापती के था आदर दीजिए आप समराठ आदिशत समराठ आदर दीजिए आप समराठ अलग छेंद रहा अब अलग छेंद कहता है अथमम मैत्री संधे असभी करने तवकिम अभिमतम आसीत पुरुराज़ अथमाने इसके पस्चाथ यह इस प्रकार देखो अथ जो होता है वो प्रारम और इतिमाने समाठ तो इतिश शब्दा और वाक्यों के अंत में लगता है और अथ वाक्यांश के प्रारम में लगता है इसके पस्चात और आथमाने इसके पस्चात गोता है। वीकार करने का तुम्हारा क्या अभिमत था तुम्हारा क्या विचार था तो पूराज कहते हैं स्वराजस से रख्षा राष्ट द्रोहात से मुक्ति देखो राष्ट द्रोहात, राष्ट तो अलिखा ठीक है, अब देखो द्रोहात, द्रोहात मनें द्रोह से, राष्ट द्रोह से मुक्ती और सुराज की रक्षा, तो रक्षेंदर कहते हैं, मैत्री करने अपि राष्ट द्रोहा, मित्रता करने में भी मात राष्ट द्रोह, तो यह भारत राश्ट एक माने एक इदम माने यह भारत माने भारत राश्ट माने राश्ट ये एक ये भारत राश्ट बहूनी चात्र राज्यानी बहूनी माने बहुत से चा माने और अत्र माने यहां राज्यानी माने राज्य और बहुत से यहां पर राज्य है बहुत से शासका तम मैत्री संधिना तान विभज्य भारतम जे तुम इच्छ से तम मैत्री संधिना और तुम माने तुम मैत्री संधिना मैत्री मित्रता की संधि से तान माने उनको विभज्य माने बांट कर भारतम माने भारत को जे तुम माने जीतने की इच्छ समाने इच्छा करते हो और तुम मैत्री संधी से उनको बांट करके विभाजित करके भारत को जीतने की इच्छा करते हो आमभी का हच्चा अस्य प्रतक्षम प्रमाण है और आमभी का हच्चा देखो आमभी को राजा था जिसको इसी प्रकार मैत्री संधी से अलक्षेंदर ने मित्र बना लिया था और उसकी राज्य को जीत लिया था। तो को सिकंदर का केवल एक लक्ष था, कि सिकंदर संपूर्ण भारत पर विजय प्राप्त करके अपने देश को लोड़ जाना चाता। उसका मतलब यह नहीं था, किसी को गुलाम बनाने का मकसद नहीं था, उसका मकसद था विश्व बिजय ता बनना। तो उसने लक्ष यही धान किया, तो आमभीक चा अश्य प्रतक्षम प्रमाणम और आमभीक इसका प्रतक्ष प्रमाण है, चा अश्य माने और इसका, अश्य का मतलब इसका। अलक्षेंद्र भारतम एकम राष्ट्रम इति तव वचनम विरुद्धम भारत एक राष्ट्र है भारतम एकम राष्ट्रम भारत एक राष्ट्र है इति तव वचनम विरुद्धम ये तुम्हारे वचन के विरुद्धम ये तुम्हारे विरुद्धर था तुम्हें जो कहा लोग जनाह माने और लोग जनाह माने परजा इसलिए राजा और परजा राजा और यहां की जनता परस्परन दुरहेंते परस्पर द्रोह करते हैं पुरुराजा, पुरुराज कहते हैं तत सरवम असमाकम मान तरीका विशया तत माने वो, सरवम माने सब असमाकम माने हमारा, अंतरीका माने अंतरीक विशया माने विशया वो सब हमारा अंतरीक मामला है बाहे शक्ते तत्र हस्तक छेपा, असही ये वनराजा पृतक धर्माह, अलग अलग धर्म, पृतक भाशा, भूशा, पृतक मने अलग भाशाएं हैं, अलग वेश भूशा, अक मने होने पर भी, वयम मने हम, सर्वे मने सभी भारतिया मने भारतिये हैं, अलग धर्म और अलग भाशा, अलग वेश होने पर भी, हम सभी भारतिये हैं, विशालम अस्माकम राष्टरम ये हमारा विशाल राष्टर बहुत विशाल है तथा ही तथा माने इस परकार आहिमाने कहते हैं उत्तरम येत समुद्र से ही मादेह चाएवो दक्षिनम वर्षम तद भारतम नाम भारती यात्र संतती भारती यत्र उत्तरम येत समुद्र से जिसके उत्तर में समुद्र है हिमाद्रेश चाएवो दक्षिनम और हिमाद्री हिमाद्र माने हिमाले परवत और जिसके दक्षिन में हिमाले परवत है दक्षिन में चरनों को धोता सागर का समराट है उत्तर में रखवाली करता परवत राज बिराट है समझ गए होंगे आप उत्तरम कार्थ है उत्तर यत माने जिसके समुद्रस माने समुद्र के हिमाद्रेश चाएवो दक्षिन में हिमाले और दक्षिन में जिसके हिमाले हैं जिसके उत्तर में हिमाले जिसके समुद्र जिसके दक्षिन में समुद्र और उत्तर में हिमाले है वर्षम तद भारतम नाम भारती यत्रसंसती उस वर्ष का नाम भारत है तद माने वह भारत वर्ष नाम वह जिसका नाम भारत वर्ष है और जहां की संतती माने संतान भारती नाम की जहां की संतान है फिर अलक्षेंडर कहता है अत्मे भारत विजेह दुशकरा इस प्रकार मेरी भारत विजे दुशकर है पुर्वाज कहता न केवलम दुशकर असंभवो अपी न केवल दुशकर है बलकि असंभवो भी है अलक्छेंद्रा अलक्छेंद्र अलक्छेंद्रस अग्रे वर्तसे दुर्विनीत किया तुम नहीं जानते हो किम नजानास असी मने हो देखो जहाँ पर असी लगा होता वहाँका मतलवता हो किम न जाना से क्या तुम नहीं जानते हो, इदानी मी समय विश्विजैना, विश्विजैता अलक्षेंदर से, अलक्षेंदर अर्था सिकंदर के अग्रे वर्त से आगे हो, आगे खडे हो तो पुर्राज कहता जानामी हरे जानता हूं किन्तु सत्यम तु सत्यमे यवन राज किन्तु सत्य तो सत्य ही है यवन राज भारतियाह वयम गीतायाह संदेशम नविस्मरामा भारतिया वयम वयम माने हम सब भारतियाह माने भारतियों को गीताया हमाने गीता का संदेशा मने संदेश नपिस्मरामा हमाने नहीं भूलना चाहिए हम सब भारतियों को गीता का संदेश नहीं भूलना चाहिए तो रच्छेंद्रा कहता है कस तावत गीताया संदेशा कहा, तावत, कहा मने कौन, क्या, तावत मने तुम्हारा गीता है संदेशा, तुम्हारे गीता का संदेश क्या है, पुर्राजा, पुर्राज केता सुरेताम, सुनो हतो वा प्राप्यसी स्वर्गम, जित्वा भोग्छ से महीम, निराशी निर्ममो फूत्वा, युद्धस्व विगत ज्वराह, युद्धस्व विगत ज्वराह हतो वा प्राप्यसी स्वर्गम, हतो का मतलब, यदि मारे जाओगे, तो प्राप्यसी प्राप्त करोगे स्वर्गम, यदि मृत्यू को प्राप्त होगे, अगर मौत आ गई, तो स्वर्ग को प्राप्त करोगे, जित्वा अगर जीत गए, तो भोग्छ से महीम, भोग्छ से म श्टाने भोग करोंगे महिं मैने प्रथवी का। कि ये दिमार दिये जाओगे, तो सर्ग प्राप्त होगा। और जीत करके प्रथवी का भोग करोंगे। निराशी निर्ममो, निराशी मतलब बिना आशा हो करके। निराश निराशा आसा रहित हो करके निर्ममो ममता रहित भूत्त वामने हो करके निराशा निर्ममो आशा रहित और ममता रहित हो करके युद्ध करो विगत ज़रह अपने ज़र और संताप को त्याग करके ज़र को त्याग करके युद्ध करो तो अलग खेंदर कहता है आप लोग कहीं आईए नहीं और शेर करते रहें पूरा पार्ट हम पढ़ा के उठेंगे आज आप लाइब जुड़िये रहे जुड़ते रहे और सबको शेर कर दीजे एक बार वाटसेप पर भी एक बार वाटसेप का ग्रूप सबको बता दीजिए आपको कुछ नहीं देंगे आप कभी कभी हम दे देते हैं और आपकी प्राब्लम है उसके शेर करेंगे तो जल्दी मुझे मिलेगी अब कुछ दिन में हम उसको एक टेलिग्राम गुरूप भी चालू करेंगे तो उसमें बता देंगे आपको टेलिग्राम का उसपे पीडिये वगरा बहुत अच्छी मिल जाएंगे आपको यह सब एक जाम टाइम देंगे अभी फिलाल आप पाठे पुस्तक और एनी टेक्स्ट बॉक्स को पढ़िए इन सब को पढ़िए बाद में सब कुछ मिलेगा आपको अलग खेंद्रह कीमप विचिंते कुछ विचार करके अलम तव गीतया अलम माने रहने दो तो को अलम के कई अर्थ होते मत ना रहने दो ठीक है तो अलम तव गीतया अपनी गीता रहने दो तव माने तुम्हारी गीतया माने गीता तुम्हारी अपनी गीता रहने दो पुर्राज तुम असमाकं बंदे वर्त से तुम हमारे बंदी हो बुरुही बोलो बुरुही का मतलब क्या होता है बोलो कथम किस प्रकार तुई तुम्हारे साथ वर्त तव्यम बरताओ किया जाना चाहिए बताओ तुम्हारे साथ कैसा बरताओ किया जाना चाहिए तो पुरुराज कहता है यथा एकेन वीरेन वीरम प्रती यथा मने जैसे एकेन एक वीर के द्वारा वीर के प्रती किया जाता है तो अलक्षेंद कहता है पुरो वीर भावेन हर्शिता है पुरो मने पुरू के वीर भ मात्र हुए सेनापती उद्श चेनापती के सम्राठ बंधनाने मोच्य है विर हैं माने वीर पूराजा समय पूर्राजक के बंधनाने माने बंधनों को मोचई माने खोल दो बीर पुर्राज के बंधनों को खोल दो तो सेनापती कहता यत समराट आग्या पयत जैसी समराट की आग्या जो आग्या समराट अलग चेंदरा अलग चेंदरा अलग चेंद एकेन हस्तेन पुरोह दुतियेन चा आम्भीकस से हस्तम ग्रहित्वा एक हाथ से पुरू दुतियेन चा और दूसरे हाथ से आम्भीकस से आम्भीक के हस्तम आने हाथ को ग्रहित्वा आवने पकड करके बीर पुर्राज सखे आम्भीग परम वयम, वयम माने हम सब सरवे माने सभी, हम सभी समान मित्र हैं, इदानी मैत्री महोत्सवा संपादया महा, इस समय मैत्री महोत्से मित्रता का महोत्सो संपादित करूँगा, हम सब मित्रता का महोत्सो संपादित करेंगे, महोत्सो करेंगे, सरवे निकर निर्गच्छन्ती सब ही निकल जाते हैं तो आज का वीडियो कैसा लगा कक्षा दसके जितने भी विद्ध्यारती हैं सारी पाठे पुस्तकों के अनुवाद अर्थाप को मिलने वाले हैं इसलिए प्योर फार से और जहां पे चीजें प्योर मिलती हैं आप उस वीडियो उस चैनल को देखिए दुनिया भर के वीडियो दुनिया भर के चैनल आप देखते होंगे हो सकता मेरा चैनल कुछ अलग हो हमारी पढ़ाई कुछ अलग हो या हमारी पढ़ाई सबसे खराब हो या अच्छी हो जैसी भी है आप comment करिये गाली देना है गाली दीजिए लेकिन मैंने बता दिया गुरू होता है कुछ बेहुदे लोग आ जाते हैं जिनको ज्यान नहीं है जिनको गुरू की इजर्ट नहीं है सम्मान नहीं है वो आ करके गलत फलत comment कर देते है समझ नहीं आया, क्या पढ़ाया, गलत पढ़ाया, कैसा पढ़ाया, समझ नहीं आया, बोलता बहुत है, चिलाता बहुत है, बोलता बहुत है तो अपनी मर्यादा में रहे करके सबको कमेंट करना है, सबको मेरे वाटसेप से जुनना है, गुरूप से तो वो गुरूप हम आपको शेर कर चुके हैं अल्रेडी चैनल पे एक वीडियो पड़ा हुआ है लाइब डिसकसन का अबाउट वाटसिप तो उसमें आप देख लीजिए और मर्यादा में रह करके सभी लोग कमेंट कीजिए आप कमेंट नहीं करना चाहते तो मत कीजिए लेकिन गलत मत कीजिए क्योंकि यहाँ पे अनुषासन में रहना ही सरवाधिक स्रेश्ट आप के लिए हैं अनुषासने ने जीवनम सरलम सफलम चभवती अनुषासन से ही जीवन सरब और सफल होता है इसलिए मर्यादा एक मनुश्य का बहुत बड़ा भूजन होता है एक बार चरित्र चला गया तो लोट कर दुबारा नहीं आता है फिर कभी कहानी कहेंगे फिर कभी मुलाकात होगी अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए नमश्कार